नालंदा में बंद कमरे से फंदे से लटका हुआ युवक का शव मिला है। घटना बिहार थाना इलाके के भुसट्टा मोहल्ले की है। मृतक स्वर्गीय चंद्रशेखर शुक्ला का तीस वर्षीय पुत्र आजादी कुमार है। दरअसल पिछले दो दिनों से जब कमरे का दरवाजा नहीं खुला तो परिजनों ने अनहोनी की आशंका हुई। उसके बाद इसकी सूचना थाने को दी गई। सूचना मिलते ही बिहार थाना अध्यक्ष दीपक कुमार दल बल के साथ मौके पर पहुंचे, जिसके बाद कमरे का दरवाजा तोड़कर दाखिल हुए तो युवक का शव फंदे से लटका मिला। परिजनों ने हत्या होने का आरोप लगाया है। हालांकि पुलिस इसे खुदकुशी का मामला मान रही है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के आने के बाद ही मामले का खुलासा हो सकेगा। फिलहाल पुलिस सभी बिंदुओं पर जांच कर रही है।
अभी आए बाजार से तो पता चला कि भीड़ देख के अंदर आए तो लगा कि शराब का मतलब लड़का के बारे में पता चला तो लगा शराब पी के ही सोया का सोया रह गया।
कब से इधर रहा है?
रहता पुराना घर है, इसे खानदानी घर है,
अच्छा, ये नया घर बनाया है।
ये नया तोड़ के बनाया है।
कब से बना हुआ है इसका घर?
साल।
जी, हमारे साथ हमारे सहयोगी राकेश जुड़ चुके हैं। राकेश, इसमें परिजनों का क्या कुछ कहना? परिजनों ने आरोप लगाया है कि ये हत्या का मामला है, वहीं पुलिस कह रही है कि ये खुदकुशी है, तो क्या कुछ अपडेट है अब तक इस मामले में?
जी, बताना चाहूंगा कि ये जो युवक था वो अकेले ही रहता था इस घर में और इसके जो भी परिजन है वो PATNA में रहते थे। और हालांकि अभी तक किसी तरह के किसी के विवाद की बात सामने नहीं आई है। हालांकि आसपास के लोगों का ये भी कहना था कि भाई के बीच ही कुछ विवाद को लेकर कहा सुनी हुई थी कुछ दिन पूर्व ही। उसके बाद से ही शायद लड़का थोड़ा डिप्रेशन में भी रह रहा था, इसके कारण से हो सकता है ये आसपास के लोगों के मुताबिक ये खुदकुशी माना जा रहा है और पुलिस भी यही बत, बात बता रही है कि अभी जब तक पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं आ जाती है तो इस बात की कहना उचित नहीं होगा कि ये खुदकुशी है या फिर आत्महत्या। फिलहाल पुलिस के द्वारा से बयान यही दिया गया है कि अभी जब तक पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं आ जाती है तब तक कुछ नहीं कहा जा सकता है। फिलहाल परिजन के द्वारा भी इसकी लिखित शिकायत थाने में नहीं कराई गई है। जैसे ही लिखित शिकायत कराई जाती है या किस पर आरोप लगाया जाता है उसके बाद ही हम दर्शकों को आगे की जानकारी दे पाएंगे।
जी, तमाम जानकारियों के लिए शुक्रिया। तो आपको बताते चले कि नालंदा में बंद कमरे से एक युवक का लटकता हुआ शव मिला था, जिसमें परिजनों ने आरोप लगाया है कि किसी ने उसकी हत्या कर दी है। वहीं पुलिस का कहना है कि ये साफ साफ खुदकुशी का मामला है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद ही सारी गुत्थियां सुलझ पाएंगी।
नालंदा जिले के भिखनी बिघा गांव में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है, जहां गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी करते हुए पुलिस ने करीब पंद्रह लाख रुपए के विदेशी शराब को जब्त किया है। यही नहीं, पुलिस ने मौके पर तीन शराब तस्करों को भी गिरफ्तार किया है। बताया जा रहा है कि भिखनी बिघा गांव में होली और पंचायत चुनाव को लेकर शराब की बड़ी खेप मंगाई गई थी, जिसकी सूचना पर पुलिस ने छापेमारी कर मिनी ट्रक से एक एक सौ छियालीस कार्टन विदेशी शराब बरामद करते हुए तीन तस्करों को धर दबोचा है।
शराब के विरुद्ध कार्रवाई की गई है। पुलिस अधीक्षक महोदय के दिशा निर्देशन में सारे थाना क्षेत्र के भिकनी बिघा गांव में ये टाटा चार सौ सात पे ये लोग शराब को तस्करी कर लाए थे और मौके वारदात से तीन गिरफ्तारी हुई है। कुछ लोग इसमें और भी संलिप्त हैं, उनको।
मोतिहारी पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए तीन अपराधियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार अपराधियों के पास से दो देसी पिस्टल, दो जिंदा कारतूस, मादक पदार्थ, मोबाइल और सिम कार्ड बरामद हुआ है। हिरासत में लिए गए तीनों अपराधी शहर के कारोबारियों से फोन कर रंगदारी की मांग करते थे, साथ ही रंगदारी नहीं देने पर जान से मारने की धमकी भी देते थे। हाल ही में उन्होंने दवा व्यवसायी से दस लाख की रंगदारी मांगी थी, जिसकी शिकायत पुलिस में की गई, जिस पर पुलिस ने ट्रैक कर इन्हें धर दबोचा है।
टाउन थाना में, जिसमें दवा विक्रेता और व्यवसायी प्रभात प्रसाद जी से रंगदारी की मांग की गई थी मोबाइल पर। इसके संबंध में कांड संख्या एक सौ चौंसठ इक्कीस दर्ज किया गया था। फिर एस डी पी ओ सदर के नेतृत्व में और S H O Chhatauni, S H O town, technical cell के मनीष और अन्य जो हमारे पुलिसकर्मी हैं चिरंजीवी, मुन्ना और नित्यानंद, इन लोगों के द्वारा बहुत ही अच्छे से कार्रवाई करते हुए तीन अपराधकर्मियों को अरेस्ट किया गया है, विशाल सिंह, विशाल कुमार और विष्णु कुमार।
जी, हमारे साथ हमारे सहयोगी धनंजय जुड़ चुके हैं। धनंजय, जो गिरफ्तार हुए हैं आरोपी, उनसे क्या कुछ निकलकर सामने आ रहा है?
जी, ये मोतिहारी का अति अति व्यस्तम इलाका मीना बाजार है, जहां पे दवा व्यवसायी प्रभात मेडिकल स्टोर और मोबाइल के केसरी कलेक्शन के मालिकों से गत दिनों इन लोगों के द्वारा रंगदारी की मांग की गई थी और जैसा कि बताया जाता है कि इन पुलिस के द्वारा एक जाल बिछाकर इन लोगों की गिरफ्तारी सुनिश्चित की गई है और इन लोगों पर आ, काफी रंगदारी का मामला है। और जी
जी, तमाम जानकारियों के लिए शुक्रिया धनंजय। तो आपको बता दें कि रंगदारी मांगने वाले तीनों आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। वो बिजनेसमैन से रंगदारी मांगते थे और रंगदारी नहीं देने पर जान से मारने की धमकी भी दे रहे थे, जिसे लेकर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए तीनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। इन दिनों TEJASWI YADAV नीतीश सरकार के मंत्रियों पर लगातार हमला कर रहे हैं। शनिवार को आवास पर प्रेस वार्ता कर उन्होंने आरोप लगाया कि रामसूरत राय के भाई पर एफ I R होता है लेकिन कोई कार्रवाई नहीं होती है, जबकि शराबबंदी कानून में यह नियम बनाया गया है कि जहां शराब बरामद होगा वहां थाना खोला जाएगा, लेकिन नवंबर में हुई इस घटना में अब तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है। उन्होंने नीतीश सरकार के मंत्री रामसूरत राय के स्कूल वाले बयान पर कहा कि रामसूरत राय झूठ बोल रहे हैं। मंत्री ने जो चैलेंज दिया है वह हम स्वीकार करते हैं। आपको बता दें कि मंत्री रामसूरत राय ने कहा था कि स्कूल की जमीन उनके भाई के नाम पर है और स्कूल का संचालन कोई और करता है। इस मामले में TEJASWI YADAV ने मंत्री रामसूरत राय के इस्तीफे की मांग की है। उन्होंने कहा कि इस पूरे मामले में स्कूल के हेडमास्टर के परिवार को भी जान का खतरा है, उन्हें तत्काल सुरक्षा दी जानी चाहिए।
मंत्री जी का एक चीज का हम लोग खाली इंतजार कर रहे हैं कि मंत्री जी के बात में अगर थोड़ी सच्चाई है तो एक बार थोड़ा एग्रीमेंट दिखा दें, उसके बाद हम अपनी पूरी बात कर, खत्म करेंगे। लेकिन पहली बार ये मामला है क्या, खाता का भी डिटेल होना ना चाहिए। पैसा आता होगा हर महीने, इनके भाई देते होंगे और मंत्री जी के कहे अनुसार, और मंत्री जी के भाई के खाते में कहीं तो जाता होगा पैसा, तो उसका थोड़ा डिटेल हमको, या सदन में जब ये चर्चा हो तो सदन में ही कम से कम पेश।
बिहार में लागू शराबबंदी कानून पर विवाद जारी है। विपक्ष लगातार शराबबंदी के मुद्दे पर सीएम नीतीश पर निशाना साध रही है। इसी क्रम में चिराग पासवान की पार्टी एल जे पी के प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी ने विवादित बयान दिया है। मोतिहारी पहुंचे एल जे पी प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि नीतीश कुमार के अधिकारियों ने ही उनके शराबबंदी जैसे ड्रीम प्रोजेक्ट का बलात्कार कर दिया है। आर एल एस पी के JDU में विलय को लेकर भी उन्होंने कहा कि विधानसभा चुनाव में JDU का जो परिणाम आया है, इससे साफ हो गया है कि जनता उन्हें अब नकार रही है।
नहीं, मांग नहीं किए हम लोग, हम लोग मांगने वाले नहीं हैं। हमको अब देखिए क्या करती है भारतीय जनता पार्टी। हम लोग वहाँ आज के डेट में केंद्र में एक साथ हम लोग चुनाव लड़े थे लोकसभा का, और हमारे छह सांसद हैं। हमारे जो स्वर्गीय रामविलास पासवान जी के निधन होने के बाद अब देखिए केंद्र में भारतीय जनता पार्टी क्या करती है। हम लोग को एकदम बूथ तक काम करना है और कार्यकर्ता को मजबूत करना है। अब बाकी जनाधार की कमी नहीं है मेरे पास। लोजपा के।
और शनिवार को बिहार विधानसभा की बजट सत्र की कार्यवाही से पूर्व RJD विधायकों ने विधानसभा परिसर में आकर बिहार की बिगड़ती कानून व्यवस्था और शराबबंदी को लेकर नीतीश सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। इसी कड़ी में RJD विधायक भाई वीरेंद्र ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर तंज कसते हुए कहा कि बिहार में शराबबंदी पूर्ण रूप से फेल है। सीएम नीतीश इस पर कोई कार्रवाई नहीं कर रहे, वह सिर्फ अपनी कुर्सी बचाने में लगे हैं। यही नहीं, भाई वीरेंद्र ने आगे कहा कि सीएम नीतीश को अब मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे देना चाहिए क्योंकि उनकी सरकार विफल है।
नीतीश कुमार फेल हैं और वो सिर्फ अपनी कुर्सी बचाने में लगे हुए हैं। सिर्फ और सिर्फ अपनी कुर्सी कैसे बचे। बिहार के लोग जाएं जहन्नुम में, जाएं जहन्नुम में, लेकिन बिहार के मुख्यमंत्री चाहते हैं कि हमारी कुर्सी बची रहे और हमारे लोग, उनके जो लोग हैं, जो रसूखदार नेताओं के लोग हैं, वो चाहते हैं शराब का कारोबार चलता रहे, फूलता फलता रहे, ताकि हम करोड़ों अरबों रुपए।
वहीं बिहार विधानसभा की कार्यवाही के पहले भाकपा माले के विधायकों ने नीतीश सरकार के खिलाफ जमकर हंगामा किया। विधायक मनोज मंजिल ने कहा कि बिहार में सरकार गरीबों के स्वास्थ्य पर मात्र चौदह रुपए खर्च करती है, जबकि सरकारी अस्पतालों में इलाज के बावजूद दवाओं को खरीदने किसी गरीब के लिए बहुत मुश्किल है। ऐसे में नीतीश सरकार को कुल बजट का दस प्रतिशत हिस्सा स्वास्थ्य पर खर्च करना चाहिए। इस दौरान उन्होंने सूबे में खाली पड़े डॉक्टर और नर्सों की सीटों को लेकर सरकार का ध्यान आकर्षित किया।
स्वास्थ्य सेवा में सरकार बजट का दस प्रतिशत हिस्सा खर्च करे और जो है गारंटी करे कि जो शहर में दलितों की बस्तियां है, गरीबों की बस्तियां है, उन बस्तियों में स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध कराने के लिए मोहल्ला क्लिनिक खोले।
यहाँ पे इकसठ प्रतिशत डॉक्टर्स के पद खाली पड़े हैं, दस हजार एन एम के पद खाली पड़े हैं, नौ हजार एक सौ तीस नर्सेस का पद खाली पड़े हैं। बिहार सरकार एक आदमी पे एक साल में दवा पे मात्र चौदह रुपया खर्च कर रही है।
इन तमाम मांगों के साथ हम लोग जोरदार ढंग से बिहार विधानसभा साथ साथ हम मांग करते हैं शहरी विकास के नाम पर, स्मार्ट सिटी बनाने के नाम पर जो गरीबों को उजाड़ा जा रहा है, ये अभियान बंद करे और जो है गरीबों को आवास व्यवस्था व्यवस्था करे और गरीबों को भी शहर में बसने का जो वैधानिक अधिकार है उसकी गारंटी करे।
ऐसे में प्राइमरी हेल्थ सेंटर में, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर में, जिला अस्पतालों में, पी एम सी एच जैसे अस्पतालों में दवाइयां कहां उपलब्ध रहेगी। गरीब आदमी पुर्जा कटाता है और दौड़ कर दौड़ करके प्राइवेट दुकान पर जाता है दवा के लिए। हमारी मांग है आरा सदर अस्पताल में।
झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का समर्थन करने का ऐलान किया है। उन्होंने इस संबंध में कहा कि जे एम एम बंगाल में कोई प्रत्याशी नहीं उतारेगा।
आगे उन्होंने कहा कि सांप्रदायिक शक्तियों को रोकने के लिए पार्टी ममता दीदी का साथ देगी और उन्हें फिर वापस लाने के लिए चुनाव प्रचार भी करेगी।
टी एम सी सुप्रीमो बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी जी ने समर्थन का आग्रह किया था और इस फोन भी किया, उन्होंने पत्र भी लिखा है और इस विषय पर हमारे पार्टी सुप्रीमो से चर्चा भी हुई और काफ़ी विचार मंथन के उपरांत पार्टी सुप्रीमो ने उस दल को समर्थन देने के लिए वहां पर सहमति जताई है जो सांप्रदायिक ताकत को रोक सके।
फोन पे फोन किया था।
और समस्तीपुर से एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां रोसड़ा थाना क्षेत्र के पांचोपुर गांव में खेत में काम करने के दौरान करंट लगने से दो लोगों की मौत हो गई है। वहीं तीन लोग गंभीर रूप से घायल हैं। सभी घायलों को परिजन अनुमंडल अस्पताल लेकर पहुंचे हैं, जहां से डॉक्टरों ने उनकी गंभीर स्थिति को देखते हुए रेफर कर दिया है। बताया जा रहा है कि पांचोपुर गांव निवासी शिवजी महतो और खुशीलाल महतो खेत में पानी पटाने के लिए गए थे। मोटर चालू करने के दौरान बिजली की करंट के चपेट में आ गए, जिससे मौके पर ही दोनों की मौत हो गई। वहीं बचाने गए तीन लोग भी जख्मी हो गए हैं। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है।
यहाँ पर आज मॉर्निंग सुबह में लगभग छः बजे के तकरीबन खुशीलाल महतो जी पटवन करने के लिए अपने खेत में मकई पटाने के लिए गए हुए थे और ब्लॉक लगाने के दरमियान किसी तरह करंट आ गया तार में और उनको बचाने के लिए शिवजी महतो वहीं पर शौच करने।
जी हमारे साथ हमारे सहयोगी पप्पू जुड़ चुके हैं। पप्पू, कैसे हुआ है ये हादसा? हमारा संपर्क उनसे टूट चुका है। तो आपको बता दें कि समस्तीपुर में रोसड़ा थाना क्षेत्र में गांव में खेत में पानी पटाने गए युवकों की करंट लगने से मौत हो गई है।